मोदी सरकार के लेटेस्ट बजट में मिडिल क्लास को वो चीज मिल ही गई जिसका उसे सालों से इंतजार था।
पंद्रह बीस लाख रुपए यूं ही मिल जाएगा।
अब एडिटर एक काम करो, ये लो मेरे हाथ, हथकड़ी पहना दो, खुद ही जाकर आत्मसमर्पण कर देता हूं, नहीं तो यूएपीए तो तुम लगवा के रखोगे। कमाल है यार, नेगेटिविटी की दुकान हो तुम, सच्ची बता रहा हूं। देखो कितना बड़ा अनाउंसमेंट हुआ है, सात लाख, सात लाख तक इनकम टैक्स एग्जेम्पशन मिल रहा है, सरचार्ज पर राहत।
उत्सव की तैयारी करो।
हां, यह बात अलग है कि इस बात पर थोड़ी सी कंफ्यूजन है कि इस न्यू इनकम टैक्स रिजीम के आने के बाद क्या टैक्स फिर से लगभग उतना ही हो जाएगा, <laughs> क्योंकि एग्जेम्पशंस और डिडक्शंस ना के बराबर कर दी गई हैं। अगर इसके बारे में डिटेल्ड एपिसोड चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्शन पे लिखो इनकम टैक्स ट्रुथ, फ्री में नहीं मिलेगा, टैक्स भरो चलो कमेंट सेक्शन पे। लेकिन इनकम टैक्स के अलावा सरकार ने कुछ अहम घोषणाएं की जिससे अदानी जैसे बड़े कॉर्पोरेशंस को आने वाले सालों में काफी फायदा हो सकता है। केपेक्स यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर जो कि पिछले साल 4.3 लाख करोड़ के आसपास थी, इस बार उसे बढ़ाकर 10 लाख करोड़ बना दिया गया है। इसके साथ साथ अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड 10,000 करोड़ हर साल, साथ ही साथ ग्रीन एनर्जी के तरफ फोकस। ये सारे वो इंफ्रास्ट्रक्चर और एनर्जी प्रोजेक्ट्स हैं जिससे अदानी जैसे कंपनीज के स्टॉक्स में उछाल आना चाहिए था बजट के दिन। लेकिन अदानी स्टॉक्स बजट के दिन ऐसे गिरी जैसे हमारी गोदी मीडिया का ईमान।
आपने हिम्मत कैसे की ऐसे?
अदानी एम्पायर के 10 स्टॉक सारे जबरदस्त घाटे में। Adani ports minus fifteen percent, Adani total gas, Adani green energy, Ambuja cements minus ten percent, Adani enterprises, Adani की फ्लैगशिप कंपनी सत्ताईस प्रतिशत डाउन। और ये एक दिन की बात कर रहा हूं, पिछले हफ्ते की बात नहीं कर रहा हूं जहां खून खराबा इससे भी काफी ज्यादा हो चुका है। एक हफ्ते में Adani Group की एक तिहाई वैल्यू खत्म हो चुकी है, टाटा गुड बाय। और कुछ अदानी कंपनीज की वैल्यूएशन आधे तक गिर चुकी है। पूरे ग्रुप को करीबन 90 बिलियन डॉलर का ऑलरेडी नुकसान हो चुका है और आज की डेट में gautam adani भारत के सबसे अमीर इंसान भी नहीं रहे। वो खिताब वापस मुकेश अंबानी के पास अब चले गया है। बजट के दिन जब सेंसेक्स ऊपर गया, अदानी के शेयर्स में इतना भूकंप क्यों आया? आज का जो इमीडिएट रीजन था, जो वजह थी, वो था Credit Suisse, Adani ports and special economic zone, Adani green energy और अदानी इलेक्ट्रिसिटी मुंबई के जो नोट्स हैं उसको जीरो वैल्यू घोषित कर दिया गया। सिंपल भाषा में बोले तो क्रेडिट सुइस ग्रुप ने यह कहा कि हम Adani Group के कुछ कंपनीज के जो बॉन्ड्स हैं वो हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे, वो बॉन्ड्स जिसके बिना पर मार्जिन लोन्स दिए जाते हैं इंटरनेशनल मनी मार्केट में। सिंपल भाषा में यह दिखाता है कि अब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अदानी कंपनीज पर विश्वास धीरे धीरे कम हो रहा है। दूसरी बड़ी वजह हिंडनबर्ग रिपोर्ट, जिसके बारे में हमने आपको पहले भी बताया, जिसके वजह से ये पूरी आग लगी है, जिसके चलते सिर्फ Adani Group की कंपनीज ही नहीं, वो सारे कंपनीज पर गिरावट आई है, उनके शेयर्स में गिरावट आई है, गिरावट के चपेट में गए हैं जिन्होंने अदानी पर पैसा भी लगाया था, उस पर विश्वास किया था, जैसे कि एसबीआई, एलआईसी, सब के सब बड़े घाटे में रहे।
उधर अडानी ने भी उल्टा वार किया है पिछले कुछ दिनों में। पिछले कुछ दिनों में उन्होंने 400 पेज का एक रिप्लाई फाइल किया है, हिंडनबर्ग को झूठा बतलाया है और यह भी कहा है कि यह सब भारत देश के खिलाफ एक सोची समझी साजिश है। उसके बारे में हमने आपको इस एपिसोड में ऑलरेडी बता के रखा है। अगर आप जानना चाहते हैं कि स्पेसिफिक आरोप क्या है, ये आरोप प्रत्यारोप क्या चल रहा है, ये एपिसोड जरूर देखिएगा। इनफैक्ट कल अदानी ने हिंडनबर्ग को अंगूठा भी दिखाया जब उनका 20,000 करोड़ रुपए का FPO उसकी नैया पार हो गई लास्ट मिनट में। चलो मान लिया फोन कॉल लगाए गए, भाई बंधुओं को फोन कॉल लगाया गया जैसे कि सज्जन जिंदल, सुनील मित्तल, बट फंडिंग उनको मिल गई, चाहे इंडिया से हो या यूएई से हो, 100% FPO सब्सक्राइब हुई। इसके चलते अदानी स्टॉक पर भी उछाल आया और लगा कि बजट के दिन अब कम से कम एक बाउंस बैक की आशा रखी जा सकती है। तभी ये क्रेडिट सुइस वाली खबर आई और मार्केट में हो गया सत्यानाश। तो सवाल अब यह उठता है जो कि हम देशभक्त में पूछ रहे हैं कि क्या हिंडनबर्ग सही है? क्या सच में अदानी के शेयर्स 80% तक गिर सकते हैं जैसा कि हिंडनबर्ग ने क्लेम किया है? क्या हिंडनबर्ग कभी गलत साबित नहीं होता? और क्या सच में यह इंडिया पर अटैक है या अदानी पर अटैक है? और अगर इंडिया पर अटैक है तो क्या हमें 5 ट्रिलियन टन इकोनॉमी बनने से रोका जा रहा है? किसकी साजिश है ये? इन सारे सवालों का जवाब आपको तब मिलेगा जब आप हिंडनबर्ग कंपनी को समझोगे, उसके फाउंडर Nathan Anderson की सच्चाई को जानोगे, कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, उसका एजेंडा क्या है, उसका रिसर्च कैसे होता है, यह सब हमें बता सकता है कि अदानी के शेयर्स कल वापस आएंगी मार्केट में या कुछ टाइम तक ऐसे ही फिसलती रहेंगी, लुढ़कती रहेंगी। जिस इंसान ने अदानी की पोल खोली, भाई उसका भी तो थोड़ा पोल खुलना चाहिए, उसके बारे में भी थोड़ी इन्वेस्टिगेशन और रिसर्च होनी चाहिए। तो वो करते हैं आज के एपिसोड में। शुरू करने से पहले लेकिन एक बात साफ कर दूं, हमें यह बात बिल्कुल पसंद नहीं आई कि अदानी की जो सीएफओ है वो जलियांवाला बाग को इस मैटर पर खींच के ले आए। अरे भैया पैसा कमाओ, एलिगेशन लगाओ, ठीक है, शहीदों को तो बख्श दो, नहीं तो ऐसे एग्जाम्पल हम भी यहां तान सकते हैं। तो ये सस्ता नेशनलिज्म का चोगा मत पहनो। और पॉइंट नंबर 2, इंडिया पर जहां तक अटैक की बात है इसको भी एकदम साफ कर देते हैं। यह रहा इंडिया का स्टॉक मार्केट आज के डेट में बजट के दिन ग्रीन में है, और यह रहा अदानी का स्टॉक, टमाटर जैसा लाल। सारी कंपनीज ले लीजिए या adani enterprises ले लीजिए, हमला अडानी पर हुआ है, इस पर कोई डाउट नहीं है, इंडिया पर नहीं। इंडिया बिल्कुल ठीक है, अडानी के गिरने के बाद भी हमारे मार्केट्स पॉजिटिव हैं। अपना देख लो गौतम भाई, और यह राष्ट्रवाद का ये जो चोगा है इसको पहनना बंद कर दो।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
मिलिए Nathan Anderson से, जिन्होंने 2017 में hindenburg research की स्थापना की थी। ये यूनिवर्सिटी ऑफ कनेक्टिकट में इन्होंने पढ़ाई की है, इंटरनेशनल बिजनेस मैनेजमेंट में। जेरूसलम में इन्होंने कुछ टाइम बिताया, यूएसए फिर वापस आए, कुछ कंपनीज में इन्होंने ब्रोकर का काम किया। बैकग्राउंड क्यों बता रहा हूं? क्योंकि Nate Anderson Hindenburg research company बनाने से पहले हैरी मार्कोपोलस नामक एक इंसान के साथ काम करते थे।
एंडरसन मार्कोपोलस को अपना मेंटोर मानते हैं। अभी दिलचस्प बात क्यों है? क्योंकि इसी मेंटोर ने, इसी मार्कोपोलस ने बर्नी मैडॉफ पॉन्जाई स्कीम का खुलासा किया था सबसे पहले। कौन है मैडॉफ? ये दुनिया का सबसे बड़ा पॉन्जाई स्कीम था, 65 बिलियन डॉलर्स गायब, और उसका खुलासा जब हुआ था ना, इंटरनेशनल सुर्खियां बन गई थी। और अब एंडरसन उसी राह पर, अपने मेंटोर की राह पर जाने की कोशिश कर रहा है, और इसीलिए उसने यह दावा किया है कि अडानी हिस्ट्री का सबसे बड़ा कॉर्पोरेट फ्रॉड कर रहा है, छोटा मोटा नहीं, सबसे बड़ा फ्रॉड ग्लोबली हिस्ट्री में। तो टारगेट सिलेक्शन जानबूझकर काफी बड़ा रखा गया है, जिससे दुनिया भर में सनसनी मचे, और इसमें कोई डाउट नहीं है कि सनसनी मची भी हुई है। लेकिन क्या निशाना सही लगाया गया by Anderson and by Hindenburg research? Markopolos का खुद कहना है कि इस मामले में एंडरसन वर्ल्ड क्लास हैं, अगर डिगिंग की बात करें, खुदाई की बात करें, और दफनाया हुआ जो सच है, जो कंकाल है, वो ढूंढ ही निकालते हैं। तो ये उनके मेंटोर का कहना है। अब ये बात भी साफ कर देते हैं कि Nathan Anderson ये काम किसी पत्रकारिता पुरस्कार पाने के लिए नहीं कर रहे हैं, और ना ही उन्हें नोबेल प्राइज चाहिए अच्छाई करने के लिए, पीस प्राइज। मकसद साफ है, मार्केट में ऐसा शर्त लगाओ कि स्टॉक तेजी से गिरेगा और फिर ऐसी इंफॉर्मेशन रिलीज करो जिससे स्टॉक सच में तेजी से गिरने लगे। इसी कंट्रोवर्शियल येट लीगल तरीके का इस्तेमाल करके अडानी पर साधा गया है एक बहुत तेज निशान। इंटरनेशनल मार्केट में टारगेट किया गया है अडानी को, इस पे कोई डाउट नहीं है। और अडानी को जो 90 बिलियन का जो नुकसान अभी हुआ है, <laughs> हैरानी होगी, लेकिन इस गिरावट से बहुत लोगों को पैसा भी मिला है, बहुत लोगों ने पैसा कमाया है शॉर्ट करके, क्योंकि हिंडनबर्ग स्टॉक गिराने से पहले अपने जो स्पेसिफिक खास क्लाइंट्स होते हैं उनको ये इंफॉर्मेशन देते हैं कि कौन सा स्टॉक गिरने वाला है, जिससे वो भी अपनी पोजीशंस ले लें मार्केट में। As a matter of fact, ये जो कस्टमर्स हैं जो अडानी के स्टॉक गिरने से जो पैसा कमाते हैं, उसी कमाई से हिंडनबर्ग को कमीशन मिलेगी। तो ये सारा खेल है पैसे का, सच या झूठ का नहीं है। बाय द वे, इस खेल में काफी रिस्क है। अगर स्टॉक नहीं गिरती है, अगर इंफॉर्मेशन गलत होती है, अगर कंपनी बहुत स्ट्रांग निकलती है, तो स्टॉक ऊपर भी जा सकती है और इससे बहुत ज्यादा नुकसान होता है, और इस नुकसान को कहते हैं शॉर्ट स्क्वीज। तो क्या अडानी इस हमले से अब उभर पाएंगे? घाटा तो हो गया, यह बात तो साफ है, क्योंकि बहुत सारी जगह यह लिखा गया है कि हिंडनबर्ग का जो निशाना होता है वो कभी चूकता नहीं है, वो कभी गलत नहीं होते।
माइंड।
लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि दिसंबर 2017 से लेकर अब तक हिंडनबर्ग ने 45 के आसपास कंपनीज पर धावा बोला है, उनकी पोल खोली है, और इनका सक्सेस रेट रहा है 75%। यानी ऐसी भी कंपनीज हैं जो इस वार को सहन कर चुकी हैं, बच चुकी हैं, और उस बाद में उनकी स्टॉक ऊपर भी गई है। लेकिन फाइनेंस की दुनिया में 75% हिट रेट को बहुत ही बढ़िया माना जाता है, top of the class industry leading rate माना जाता है।
और यह भी फैक्ट है कि अदानी पर सवाल पहले भी उठ चुके हैं, तो पहली बार तो सवाल उठे नहीं है। तो फिर हिंडनबर्ग की अडानी पर जो रिसर्च है वो कितनी गहरी है, कितनी पक्की है, यह बात भी जज करेगा कि स्टॉक वापस उठेगा या नहीं उठेगा। इस बात का अंदाजा हम लगा सकते हैं एक प्रोफाइल से जो न्यूयॉर्क मैगजीन में छपी थी पिछले साल जनवरी में। उस प्रोफाइल में बात की गई थी कि एक बड़े कंपनी पर खोज, छानबीन, रिसर्च जारी है, जिसके चलते मॉरिशस की पूरी हिस्ट्री ज्योग्राफी निकाल ली गई है। अब यह बात क्लियर हो चुकी है कि जिस कंपनी की बात तब हो रही थी, एक साल पहले उस प्रोफाइल में बात हो रही थी, वो और कोई कंपनी नहीं, अडानी की बात हो रही थी। तो जब हिंडनबर्ग ने अडानी को चुनौती दी कि हिम्मत है तो यूएसए में आओ, यूएसए में सू करो, हमारे पास सारे फैक्ट्स हैं, तो वो मजाक नहीं कर रहे थे। ये रिसर्च काफी दिनों से चल रही थी। नेट एंडरसन की कॉन्फिडेंस के पीछे एक और वजह है। 2017 में एंडरसन ने ईरोस इंटरनेशनल पीएलसी नामक एक कंपनी की पोल खोली, उसको एक्सपोज किया, उसको शॉर्ट किया। ये कंपनी कौन सी थी? ये कंपनी ईरोस इंटरनेशनल हमारे इंडिया की जो मूवी प्रोडक्शन फर्म है ईरोस, उसकी New York stock exchange listed subsidiary थी। अब तिलमिला के ईरोस ने डेफेमेशन केस दर्ज कर दिया हिंडनबर्ग के खिलाफ। तुम्हारी हिमाकत कैसे हुई ऐसे सवाल पूछने की, हमें शॉर्ट करने की? अब लॉयर ने सोचा होगा इंडिया में डेफेमेशन केस से सारे लोगों को तो हम चुप करा देते हैं, यहां भी चुप करा देंगे। लेकिन ये तो अमेरिका निकला, यहां तो सच का तमाचा मारना अलाउड होता है। तो जज ने डेफेमेशन केस उठाकर डस्टबिन में फेंक दिया और इस ईरोस इंटरनेशनल पीएलसी की स्टॉक की हालत ऐसे हुई कि वो निन्यानवे प्रतिशत तक गिर गई। मजाक नहीं कर रहा हूं, 99% से ज्यादा गिर चुकी है। लेकिन जैसा हमने आपको पहले भी बताया कि एंडरसन का सबसे बड़ा टारगेट अभी तक का हाई प्रोफाइल रहा है American electric truck maker Nikola. झूठ का पहाड़ खड़ा कर दिया था निकोला के फाउंडर ने 34 बिलियन डॉलर की वैल्यूएशन लेकर। हिंडनबर्ग के खुलासे के बाद 1.3 बिलियन डॉलर की वैल्यूएशन रह गई इस कंपनी की। निकोला के फाउंडर ट्रेवर मिल्टन को जेल भी हुई। याद रखिए, टेस्ला की तरह निकोला एक new age American icon company थी, प्राइड ऑफ अमेरिका। तो हिंडनबर्ग को इंडिया से कोई दुश्मनी नहीं है, बस शॉर्टिंग और पैसे का शौक है, और अडानी एक मोटा टारगेट। और वैसे सोचिए, जब सत्यम, टू जी, कोल स्कैम, चारा घोटाला, ये सब चीजें सामने आई थी, तब वो करप्शन था। अब अचानक अगर सवाल उठ रहा है अडानी पर तो वो इंटरनेशनल कंस्पिरेसी बन जाती है। भाई ये कहां की फकीरी है? और हिंडनबर्ग ने सबसे ज्यादा निशाने पर अमेरिकन कंपनीज को ही साधा है, अपने देश के कंपनीज को ही साधा है। तो ये बात कहना कि ये कोई अमेरिकन चाल है, अमेरिका हमें गिराना चाहता है, <laughs> अरे हिंडनबर्ग ने तो टेस्ला को भी शॉर्ट करने की कोशिश की थी, लेकिन वहां वो सफल नहीं हो पाए। That brings us back to the main question कि यहां क्या वो सफल होंगे? क्या अडानी का फ्यूचर लॉक हो चुका है? क्या ये स्टॉक वापस नहीं आ पाएगी? क्या उनके फ्यूचर में लाल ही लाल, घाटा ही घाटा, यही लिखा हुआ है? बिल्कुल नहीं। वजह नंबर वन, Adani ओवर लीवरेज हो सकते हैं, डेट में थोड़ा ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन अपने लोन्स को वो डिफॉल्ट नहीं कर रहे हैं, आसपास भी नहीं है उसके। क्यों? क्योंकि उनके पास मोटे मोटे बिजनेसेस हैं, ऐसे धंधे हैं जो पैसा छाप रही हैं, नोट छाप रही हैं, और यहां इस इंडस्ट्री, ऐसे इंडस्ट्रीज हैं जहां कोई कंपटीशन भी नहीं है। सब ऊपर वाले की कृपा है। दूसरा, अडानी के शेयर्स ओपन मार्केट में बहुत कम हैं, इसे कहते हैं कम फ्री फ्लोट। इसको हमने अपने प्रीवियस एपिसोड में भी आपको समझाया था। तो ये एक लिमिट तक ही गिरेंगी, बाकी अगर कोई ना बेचे, अडानी फैमिली ना बेचे, मॉरिशस होल्डिंग कंपनीज ना बेचे, एलआईसी ना बेचे, एसबीआई ना बेचे, तो सब चंगा सी, सब ऊपर वाले की मेहरबानी है। पॉइंट नंबर थ्री, और शायद सबसे बड़ा फैक्टर, कि हिंडनबर्ग के दो साल के रिसर्च को यह पॉइंट फ्लॉप कर सकता है, और वो ये कि नेट एंडरसन ये भूल गए कि अडानी के पास एक मोबाइल फोन है और उस मोबाइल फोन के स्पीड डायल में वो चीज है जो आपके और मेरे पास नहीं है। बहुत बहुत बड़े बड़े दिग्गज पावरफुल लोगों का नंबर जो कि उनके स्पीड डायल पर है, और उसी स्पीड डायल का इस्तेमाल करके कुछ ही घंटों में बीस हजार करोड़ का FPO उन्होंने भरवा दिया। जब देखा कि नहीं भर रहा है, आखिरी दिन में, आखिरी घंटों में भरवा दिया, हंड्रेड परसेंट सब्सक्राइब करा दिया। सब ऊपर वाले की कृपा है। अडानी को अंडर एस्टिमेट नहीं किया जा सकता है। हां, पिछले कोई एक हफ्ते में कंपनी ने गलतियां बहुत ज्यादा की हैं, यह मैं मानता हूं। अपने ऑस्ट्रेलियन सीएफओ को भारत के झंडे के साथ खड़ा करके राष्ट्रवाद के पाठ पढ़ाए गए, यह गलत था। और झंडे का अगर इतना शौक है तो ऑस्ट्रेलियन झंडा लगाओ, अपने देश का झंडा लगाओ, मेरे देश को क्यों खींच रहे हो उसके बीच में भाई? और जिसका भी ये आइडिया था पहले तो उसको नौकरी से निकालो, सैक करो उसको। और अगर देश की ही बात करनी है तो पहले तो यह बात करो कि देश का रेगुलेटर क्या कर रहा था, देश का रेगुलेटर सवाल क्यों नहीं पूछ रहा था, और अब क्या सवाल पूछेगा कि इतनी बड़ी कंपनी, इतनी हाई प्रोफाइल कंपनी, इतनी इंटरनेशनल कंपनी इतनी आसानी से नब्बे बिलियन डॉलर तक टूट कैसे गई? कौन घपला कर रहा था और कौन सो रहा था? हिंडनबर्ग का ट्रैक रिकॉर्ड 75% तक का है। अब अडानी 75% के इस तरफ आते हैं या उस तरफ आते हैं, ये अगले कुछ हफ्तों में हमें समझ में आएगा। लेकिन राष्ट्रवाद का चोगा पहनना, लोगों का मुंह बंद करना, यह फॉर्मूला बहुत पुराना हो चुका है, इसको ना ही इस्तेमाल करें तो बेहतर। हां, जाने से पहले a big thanks to our members on YouTube, specially जो हमारे अल्टीमेट देशभक्त हैं, जिनके वजह से हम ये बना सकते हैं ऐसे एपिसोड्स, जो हमारे देशभक्त हैं, जो patreon dot com slash deshbhakt पे हमें सपोर्ट करते हैं, कि हम इस कॉन्फिडेंस से ऐसे एपिसोड बना सके कि कल अगर यूट्यूब ने इसको डिमोनेटाइज कर दिया, कल यूट्यूब ने इसको हटा दिया, ब्लॉक कर दिया, तब भी आपका सपोर्ट हमारे साथ रहेगा और हम अपनी छोटी टीम के साथ ऐसे एपिसोड्स और भी बनाते रहेंगे। अगर आपको हमारा काम पसंद है तो आप जरूर हमें ज्वाइन करिए, एक एनुअल मेंबर बनिए ऑन patreon dot com slash the deshbhakt. देखते रहिए हमारा चैनल। जय हिंद।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।